तो आज का आपका टॉपिक है plasma volume expander. आज के इस लेक्चर में हम plasma volume expander को डिटेल स्टडी करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि plasma volume expander की हमें कब रिक्वायरमेंट होती है, किस कंडीशन में डॉक्टर जो है प्रिस्क्राइब करता है plasma volume expander को, और साथ ही साथ plasma volume expander हमें किस कंडीशन में देना चाहिए, किस कंडीशन में नहीं देना चाहिए, और क्या-क्या characteristics प्रॉपर्टीज होनी चाहिए plasma volume expander में। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, लेक्चर इंपॉर्टेंट है। यहाँ से टू मार्क्स और फाइव मार्क्स का क्वेश्चन जनरली पुटअप होता है कि plasma volume expander क्या होते हैं, plasma volume expander किस कंडीशन में दिए जाते हैं, plasma volume expander किस कंडीशन में नहीं दिए जाते, plasma volume expander की characteristics प्रॉपर्टीज क्या-क्या होनी चाहिए, ये सारा सब कुछ आज के इस लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी Application, depth of biology की Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा depth of biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो टॉपिक को नाम से समझिए, plasma volume expander. नाम से समझ में आ रहा है कि प्लाज्मा के वॉल्यूम को बढ़ाने वाला। ये टॉपिक आपको pharmacology में दे रखा है। अगर मैं b pharmacy की बात करूं, b pharmacy 5th semester pharmacology के यूनिट नंबर टू में डी टॉपिक है plasma volume expander. और नाम से क्या पता लग रहा है, प्लाज्मा के वॉल्यूम को बढ़ाने वाला। ठीक है, तो चलो मैं आपको बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करता हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप खड़े हैं, ठीक है, और किसी कंडीशन में एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, या फिर कोई ट्रॉमा वगैरह हो जाता है, या फिर कोई इंजरी वगैरह हो जाती है, या फिर आपको बहुत ज़्यादा डायरिया हो जाता है, या फिर आपकी बॉडी से किसी भी कंडीशन में ब्लड लॉस हो जाता है, या फिर बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग हो जाती है, तो इन सभी कंडीशन में क्या होगा, देखो एक्सीडेंट होगा तो ब्लड का लॉस होगा, मतलब आपकी बॉडी में फ्लूइड वॉल्यूम कम होगा। ट्रोमा होगा, ब्लड का लॉस होगा, मतलब आपकी बॉडी में फ्लूइड वॉल्यूम कम होगा। इंजरी होगी, ब्लड का लॉस होगा, मतलब आपकी बॉडी में जो फ्लूइड का वॉल्यूम है वो वापस कम होगा। डायरिया हो गया, काफ़ी सारे इलेक्ट्रोलाइट लॉस होंगे, मतलब आपकी अल्टीमेटली बॉडी का जो फ्लूइड वॉल्यूम है वो कम हो जाएगा।
ब्लड लॉस किसी भी कंडीशन में हुआ तो फिर बॉडी का फ्लूइड वॉल्यूम वैसे भी कम ही होगा। वॉमिटिंग हुई, बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग हो रही है, आपके सारे इलेक्ट्रोलाइट्स चले जाते हैं, उस कंडीशन में भी जो ब्लड वॉल्यूम है या बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम है वो कम होगा। तो आप देख सकते हैं इतनी सारी कंडीशन है। मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया, ट्रॉमा हो गया, इंजरी हो गई, डायरिया हो गया, ब्लड लॉस किसी भी अलग कंडीशन से हो गया, वॉमिटिंग हो गई, इन सभी कंडीशन में ब्लड के फ्लूइड वॉल्यूम में, ब्लड के फ्लूइड वॉल्यूम में कमी आ ही रही है। तो आप इन केसेस को तीन टर्म से एक्सप्लेन कर सकते हैं। या तो आप ऐसा बोल लीजिए कि बॉडी का फ्लूइड वॉल्यूम कम हो गया, या फिर आप ऐसा बोल लीजिए कि बॉडी में जो प्लाज्मा का वॉल्यूम था वो कम हो गया, या फिर आप डायरेक्ट बोल लीजिए कि ब्लड का वॉल्यूम कम हो गया। इन तीनों कंडीशन से आप बता सकते हैं, बॉडी में प्लाज्मा का वॉल्यूम कम होना, बॉडी में फ्लूइड का वॉल्यूम कम होना, या फिर ब्लड वॉल्यूम में कमी आना। इन तीनों ही कंडीशन में आपको क्या देना पड़ेगा, आपको देना पड़ेगा plasma volume expander. नाम से पता लग रहा, जो कि प्लाज्मा के लेवल को बढ़ा दे। जो वॉल्यूम कम हुआ है प्लाज्मा का, प्लाज्मा का वॉल्यूम जो कम हुआ है, या फिर आप बोल लीजिए ब्लड का जो वॉल्यूम कम हुआ है, या फिर आप बोल लीजिए फ्लूइड का जो वॉल्यूम कम हुआ है, उसको पूरा करने के लिए, उसको रीस्टोर करने के लिए हमें देना पड़ता है plasma volume expander. तो ध्यान रखना, जो भी आपकी बॉडी फ्लूइड का कम हुआ है या आपका प्लाज्मा वॉल्यूम कम हुआ है, ब्लड का वॉल्यूम कम हुआ है, उन सबको रीस्टोर करने के लिए आपको देना पड़ेगा plasma volume expander. ये plasma volume expander क्या करेंगे, ये जो ब्लड वॉल्यूम कम हो रहा है या फिर आप बोल लीजिए प्लाज्मा वॉल्यूम या फ्लूइड वॉल्यूम, इन सबको रीस्टोर करके मैनेज कर देंगे, मेंटेन कर देंगे। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि किसी भी कंडीशन में, जैसे एक्सीडेंट की कंडीशन में, trauma, injury, diarrhoea, blood loss, vomiting की कंडीशन में आपका बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम या फिर प्लाज्मा वॉल्यूम या फिर बॉडी फ्लूइड या फिर ब्लड का वॉल्यूम कम हो रहा है, तो उसको सही करने के लिए plasma volume expander देते हैं। ये जो है रीस्टोर कर देंगे, पुरानी कंडीशन को ही वापस ला देंगे। तो देखो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि plasma volume expander ऐसे एजेंट होते हैं जो कि रीस्टोर कर देते हैं ब्लड का वॉल्यूम। जो भी ब्लड लॉस हुआ है, जो भी प्लाज्मा लॉस हुआ है, प्लाज्मा वॉल्यूम लॉस हुआ है, उसको रीस्टोर करने के लिए हम जो एजेंट्स देते हैं उनका नाम है plasma volume expander. नाम से पता लग रहा, प्लाज्मा के वॉल्यूम को बढ़ाने वाले। ठीक है, किसी भी कंडीशन से हुआ, या तो आप जल गए हो, कोई एक्सीडेंटल केस हो गया हो, ट्रॉमा वगैरह हुआ हो, तो उस कंडीशन में जो ब्लड का लॉस होता है, जो प्लाज्मा का लॉस होता है, जो बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम का लॉस होता है, उन सबको रिस्टोर करने के लिए plasma volume expander हम देते हैं। अब जैसे मान लीजिए आपको ब्लड का लॉस हुआ है, आप यहाँ पर खड़े हैं, ठीक है, आपको बहुत सारा ब्लड का लॉस हो गया, बहुत सारा ब्लड का लॉस हो गया और आप काफ़ी उदास हैं, तो मैं आता हूँ आपको ब्लड डोनेट करने, ठीक है, मैं आता हूँ आपको ब्लड डोनेट करने, तो मेरा ब्लड जब डॉक्टर लेगा तो मेरे ब्लड में वो क्या क्या चेक करेगा? मेरे ब्लड में वो चेक करेगा कि मुझे किसी तरह का इन्फेक्शन तो नहीं, मुझे एचआईवी तो नहीं, मुझे किसी भी तरह का लाइक अदर कोई इन्फेक्शन तो नहीं, कोई पैथोजेनिक इन्फेक्शन, कोई बैक्टीरियल, कोई वायरल इन्फेक्शन, सब कुछ चेक करेगा वो। कोई पैथोजन नहीं होना चाहिए, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, कोई वायरल इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ मेरा ब्लड ग्रुप चेक करेंगे, मेरा आर एच फैक्टर चेक करेंगे, तो मेरी ब्लड ग्रुपिंग, मेरा आर एच फैक्टर, मुझसे मुझे किसी भी तरह का इन्फेक्शन है या नहीं, जैसे एच आई वी का इन्फेक्शन, बैक्टीरिया का इन्फेक्शन, कोई भी पैथोजेनिक इन्फेक्शन मुझे नहीं होना चाहिए। उसी कंडीशन में मैं ब्लड को डोनेट कर सकता हूँ। तो फिर मैं उनको बोलूँगा कि भैया मैं हूँ साइंस वाला और मुझे एच आई वी होने के चांस ही नहीं है, क्योंकि एच आई वी तो मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स को होता है, हम तो बेचारे साइंस वाले, कोई दिक्कत नहीं है सर, जल्दी से ब्लड ले लो, क्योंकि मुझे देना है इसको ब्लड, क्योंकि इसका ब्लड बहुत ज़्यादा लॉस हो चुका है, इसके ब्लड की कमी आ चुकी है और मुझे उसका रिस्टोरेशन करना है। तो मैं यहाँ पर ब्लड डोनेट करने आया हूँ, मैंने ब्लड डोनेट कर दिया और डॉक्टर ने मेरा ब्लड ले भी लिया। पता है क्यों? क्योंकि वहाँ पर किसी तरह का इन्फेक्शन नहीं, कोई वायरस नहीं, कोई पैथोजन नहीं, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं, और ब्लड ग्रुपिंग भी मैच कर गई और आर एच फैक्टर भी मैच कर दिया। तो इन सभी कंडीशंस में मैंने ब्लड को डोनेट कर दिया, सारी कंडीशन मैंने मैच करवा दी। तो जैसे ही मैं ब्लड डोनेट करता हूँ, अब देखो सामने इमरजेंसी केस है, यहाँ तो मैंने ब्लड को क्या कर दिया, ट्रांसफर। ठीक है, एक तो ये केस हुआ कि मैंने ब्लड डोनेट किया और हैंड टू हैंड ट्रांसफर कर दिया, तो कोई दिक्कत नहीं। पर मान लीजिए मैं नॉर्मल ब्लड डोनेट करने गया, नॉर्मल केस में मैं ब्लड डोनेट करने गया, तो जब भी ब्लड को वो स्टोर करके रखते हैं, जैसे मान लो यहाँ तो इमरजेंसी थी, हैंड टू हैंड ब्लड को डोनेट कर दिया, पर किसी केस में मैं ब्लड डोनेट करने गया तो उन्होंने वापस देखा कि मुझे कोई पैथोजेनिक इन्फेक्शन तो नहीं, कुछ मुझे कोई बैक्टीरियल, कोई वायरल, या मेरा आर एच फैक्टर क्या है, ब्लड ग्रुपिंग क्या है, वो सब चेक करके उन्होंने मेरा ब्लड को लिया। तो अब ऐसा तो ज़रूरी नहीं है ना कि सामने पेशेंट बैठा ही हो मेरे ब्लड के लिए, ठीक है, क्या पता पेशेंट हो ही ना, तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, ब्लड को स्टोर करके रखेंगे। और ब्लड को स्टोर करने के टाइम ये ध्यान रखना कि जहां पर भी आप ब्लड को स्टोर कर रहे हो वहां पर आपको मिलाना है एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज। क्या मिलाना है? Acid citrate dextrose. ध्यान से सुनना, जब भी मैंने ब्लड डोनेट किया और सामने वाले ने ब्लड को स्टोर करके रखा, तो ब्लड को स्टोर पहली बात तो आपको ध्यान से करके रखना है, क्योंकि ब्लड को स्टोर करा मान लीजिए आपने और उस टाइम कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, तो जैसे मान लीजिए आप ब्लड को स्टोर कर रहे हैं और ब्लड को स्टोर करते टाइम कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, कोई वायरल इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, किसी भी तरह का पैथोजन वहाँ पे नहीं आना चाहिए। टेम्परेचर आपको प्रॉपर मेंटेन करना है, नहीं तो कोगुलेशन हो सकता है, ब्लड क्लोट हो सकता है, ठीक है, ब्लड में किसी भी तरह का क्लोट नहीं होना चाहिए। ये सब चीजें आपको देखनी पड़ेगी ना। अगर आप ब्लड को स्टोर कर रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि इस तरह से हम स्टोर करें कि वहां पर कोई कोगुलेशन ना हो, वहां पर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन, कोई पैथोजेनिक इन्फेक्शन, कोई वायरल इन्फेक्शन, किसी भी तरह की उसको कोई प्रॉब्लम ना हो ब्लड को, ब्लड हमारा हेल्थी रहे, ब्लड की सेल्स हमारी हेल्थी रहे, वहां पर उनमें किसी भी तरह की दिक्कत ना आए। ऐसा ना हो कि ब्लड को आपने इस जगह स्टोर किया जहां पर आरबीसी ही डीनेचर हो गई, ठीक है। तो प्रॉपर आपको ध्यान रखना है कि ब्लड को कहां पर स्टोर करें कि इन सबको कोई दिक्कत ना आए।
और एक बात और ध्यान रखना कि अगर आपने ब्लड को स्टोर करके रखा हुआ है और मान लीजिए कोई पेशेंट आ गया कि लाओ मुझे ब्लड दो, मेरा ब्लड वॉल्यूम कम हो गया, तो जो स्टोर्ड ब्लड है ना, जो कि आपने स्टोर करके रखा हुआ है, आपको उसको एक बार चेक करना है कि यहाँ पे कोई कोगुल तो फॉर्म नहीं होगा, यहाँ पर कोई ब्लड कोगुलेशन तो नहीं हो गया, यहाँ पर किसी के तरह का इन्फेक्शन तो नहीं हो गया। पेशेंट को ब्लड को ट्रांसफर करने से पहले आपको सारी चीजें चेक करनी है, यहाँ तक कि आपको ब्लड को फिल्टर भी करना होता है, क्योंकि अगर किसी तरह का ब्लड में क्लोट बन गया स्टोरेज के टाइम तो वो क्लोट पेशेंट पे ना जाए, वरना दिक्कत हो सकती है। तो हमें फिल्टर करके और सारी चीजें चेक करके ब्लड को डोनेट करना होता है पेशेंट को। तो ये सारी बातें क्लियर हो गई ना आपको। ब्लड जब हम डोनेट करते हैं, जब वो क्या देखता है डॉक्टर, आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन तो नहीं है, कोई पैथोजेनिक इन्फेक्शन तो नहीं है, कोई वायरल इन्फेक्शन तो नहीं है, R H factor, blood grouping, सब कुछ मैच करेगा। स्टोरेज के टाइम हमें प्रॉपर ध्यान रखना है, ठीक है। और स्टोर्ड ब्लड को अगर हम किसी को ट्रांसफर कर रहे हैं तो हम चेक करके करेंगे कि उसमें कोई पैथोजेनिक इन्फेक्शन तो नहीं हो गया, कोई वायरल इन्फेक्शन, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन, कोई क्लोट वगैरह, कोई आरबीसी डीनेचर तो नहीं हो गई स्टोरेज के टाइम। और फिर भी हम फिल्टर करके ब्लड को ट्रांसपोर्ट करेंगे। ब्लड को ट्रांसफ्यूजन मतलब सामने पेशेंट में जब हम ट्रांसफर करेंगे ना पेशेंट को, तो हमें चेक करना है, फिल्टर करना है। फिल्टर करने से क्या होगा कि अगर कोई क्लॉट बना भी होगा तो वो फिल्टर आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी बेसिक बेसिक बातें थी। पर एक बात और, एक बात और मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर हमें मिलाना है एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज। अब ऐसा क्यों बोला मैंने कि अगर मैंने ब्लड को कलेक्ट किया, मैंने ब्लड को स्टोर किया, तो वहां पर एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज क्यों मिलाना है? चलो वो दिखाता हूं कि एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज हम क्यों मिला रहे हैं। तो सपोज करो कि यहाँ पर वो ब्लड है जो कि आपने स्टोर करा हुआ है, ठीक है, ये वो ब्लड है जो कि आपने स्टोर करा हुआ है। तो मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर आपको मिलाना है एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज। अब ये सिट्रेट डेक्सट्रोज क्यों मिलाया? सिट्रेट क्या करता है, ब्लड में जो कैल्शियम होता है ना उसके साथ बाइंड कर लेता है। Citrate bind with the calcium, calcium जो कि ब्लड में प्रेजेंट है सिट्रेट उसे बाइंड कर लेता है। और सिट्रेट जब कैल्शियम से बाइंड होता है तो वो क्लोटिंग को प्रिवेंट कर लेता है, क्लोटिंग नहीं होने देता। आपको डर था ना कि ये ब्लड पड़ा पड़ा जम ना जाए, रखा हुआ जम ना जाए, तो इस ब्लड को जमने से रोकने के लिए, इस ब्लड में कोगुलेशन होने से रोकने के लिए, इस ब्लड में क्लोटिंग होने से रोकने के लिए हमने डाला यहां पर citrate. Citrate bind with the calcium ion, and जैसे ही सिट्रेट कैल्शियम आयन से बाइंड कर लेगा तो कोगुलेशन नहीं होगा, क्लोटिंग नहीं होगी। ऐसा क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है कि calcium ion is responsible one of the important factor for coagulation. अगर कैल्शियम होगा तो कोगुलेशन होगा, ये भी जरूरी है कैल्शियम होना भी। पर कैल्शियम को हमने कर दिया बिजी, कैल्शियम की रिएक्शन हमने करा दी सिट्रेट के साथ, तो ना रहेगा कैल्शियम, क्योंकि रिएक्शन किसके साथ करा दी, सिट्रेट के साथ, तो फिर ब्लड की क्लोटिंग भी नहीं होगी।
और साथ ही साथ डेक्सट्रोज इसलिए मिलाते हैं क्योंकि हमारी जो सेल्स होती है उनकी लाइफ बनी रहे, वो स्टेबल रहे ड्यूरिंग स्टोरेज, इसलिए हम डेक्सट्रोज मिलाते हैं। तो डेट्स वाई जो भी ब्लड को हम स्टोर करके रखते हैं उसमें एसिड सिट्रेट डेक्सट्रोज मिलाते हैं। सिट्रेट का काम होता है कैल्शियम के साथ रिएक्ट करना और ब्लड को कोगुलेट ना होने देना। साथ ही साथ डेक्सट्रोज का काम होता है हमारी सेल्स को हेल्थी रखना, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी जो भी हमारी रेड सेल्स वगैरह हैं उनको स्टोर करके रखना एक प्रॉपर वे में, उनको स्टेबल करके रखना। ये क्लियर हो गया आपको? अब यहाँ पे लिखा हुआ है देखो, collect blood from healthy individual free from STD. Citrate क्यों करते हैं वो आपको पता लग गया। अब अगर हम एग्जाम्पल देखें, इतनी देर से हम देख रहे हैं कि plasma volume expander, plasma volume expander, पर एग्जाम्पल हो जाए तो एग्जाम्पल है डेक्सट्रेन। डेक्सट्रेन एक कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड है और डेक्सट्रेन एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है plasma volume expander का। अगर आपको किसी भी पेशेंट को plasma volume expander देना है तो आप डेक्सट्रेन को ही प्रीफर करना, क्योंकि डेक्सट्रेन की टॉक्सिसिटी भी बहुत कम होती है, होती ही नहीं है, तो ये बहुत ही अच्छा plasma volume expander होता है। Dextran is a complex polysaccharide और इसका जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वो हमारे प्लाज्मा प्रोटीन से बिल्कुल बराबर होता है, तो ऐसा ही देना पड़ेगा जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर बराबर रहे, ताकि आइसोटोनिसिटी मेंटेन रहे, जो भी टोनिसिटी है वो मेंटेन रहे। तो ध्यान रखना, dextran is a good example of plasma volume expander. Dextran को हम देते हैं, डेक्सट्रेन एक कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड है, इसका ऑस्मोटिक प्रेशर जो है हमारे प्लाज्मा प्रोटीन के बराबर रहता है। पर कभी-कभी क्या होता है कि डेक्सट्रेन को लेने से कई पेशेंट्स में एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है, और एलर्जी अगर हो गई तो दिक्कत हो सकती है, जैसे रनिंग नोज, वाटरी आईज, ठीक है, हिस्टामिन रिलीज होता है, आप सभी को पता है, हिस्टामिन पड़ा हुआ है अपने medicinal chemistry के यूनिट वन में। तो डेक्सट्रेन को लेने से लिमिटेशन यही है कि यहाँ पर एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है। और dextran forty another example of plasma volume expander, जो कि क्या करता है, डिस्टर्ब कर देता है एग्रीगेशन ऑफ आरबीसी, आरबीसी को एग्रीगेट नहीं होने देता, डिस्टर्ब एग्रीगेशन ऑफ आरबीसी। तो ये तो हो गया example of plasma volume expander. अभी तो हमने देखा कि किस केस में हमें देना चाहिए, जैसे एक्सीडेंटल केस में, ट्रोमा केस में, डायरिया केस में, वोमिटिंग के केस में, बर्निंग के केस में हमें क्या देना चाहिए, plasma volume expander देना चाहिए। अब हम देखेंगे कि किस केस में हमें plasma volume expander को नहीं देना है। तो चलो मैं आपको समझाता हूँ, एक ब्लैंक पेज पे समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं, ठीक है, और मैं बोल रहा हूँ कि इसको हम, इस पेशेंट को हम plasma volume expander नहीं देंगे। तो ऐसा क्यों, इस पेशेंट को हम plasma volume expander क्यों नहीं दे सकते? तो देखो, या तो इस पेशेंट को हो रखा है एनीमिया, एनीमिया के केस में आप plasma volume expander का यूज नहीं कर सकते, या फिर इस पेशेंट को हार्ट का प्रॉब्लम है, हार्ट फेल हो सकता है, तो उस केस में भी आप plasma volume expander का यूज नहीं कर सकते। या फिर किडनी फेल हो सकती है, ऐसा कोई पेशेंट है जिसकी किडनी फेल हो सकती है, तो उस कंडीशन में भी आप plasma volume expander का यूज नहीं कर सकते। साथ ही साथ पल्मोनरी ओडिमा, ये लंग्स से रिलेटेड है, ठीक है, सूजन वगैरह आना। तो अगर पल्मोनरी ओडिमा का केस है तो भी आप plasma volume expander का यूज नहीं कर सकते। तो plasma volume expander जो है ना, ये आप कब कब यूज नहीं कर सकते? जब पेशेंट को एनीमिया है तो आप यूज नहीं कर सकते, हार्ट फेल के चांस है तो आप यूज नहीं कर सकते, किडनी फेल के चांस है तो आप यूज नहीं कर सकते, पल्मोनरी ओडिमा है तो आप यूज नहीं कर सकते। अब ऐसा क्यों? मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और आपको है किडनी में प्रॉब्लम, आपको है हार्ट में प्रॉब्लम, एचपी मतलब हार्ट में प्रॉब्लम, केपी मतलब किडनी में प्रॉब्लम, और मान लीजिए मैंने आपको दे दिया plasma volume expander, तो plasma volume expander क्या करेंगे? ब्लड को वॉल्यूम को बढ़ाएंगे, प्लाज्मा वॉल्यूम को बढ़ाएंगे, या फिर आप बोल सकते हैं बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम को बढ़ाएंगे। मतलब आपकी बॉडी में फ्लूइड वॉल्यूम बढ़ गया, मतलब आपकी बॉडी में प्लाज्मा वॉल्यूम बढ़ गया, मतलब आपकी बॉडी में ब्लड वॉल्यूम बढ़ गया। तो उस कंडीशन में क्या होगा? ब्लड कहाँ जाता है? अगर आपकी बॉडी में ब्लड ज्यादा हो जाएगा तो ब्लड कहाँ जाएगा? ब्लड जाता है हार्ट में, ऑक्सीजनेटेड होने, तो हार्ट का काम बढ़ जाएगा, क्योंकि ब्लड ज्यादा है तो हार्ट का काम बढ़ जाएगा। इस कंडीशन में हार्ट जो है फेल भी हो सकता है। तो अगर किसी पेशेंट को हार्ट का प्रॉब्लम है तो उसमें आप plasma volume expander नहीं दे सकते, क्योंकि अगर आपने ऐसे पेशेंट को जिसका हार्ट का प्रॉब्लम है उसको अगर आपने plasma volume expander दे दिया तो उसका हार्ट फेल हो जाएगा, क्योंकि ब्लड का वॉल्यूम बढ़ा और ब्लड कहाँ पे जाता है ऑक्सीजनेटेड होने? हार्ट में। तो हार्ट की प्रॉब्लम में तो बिल्कुल मत देना plasma volume expander. साथ ही साथ अगर ब्लड का वॉल्यूम बढ़ गया plasma volume expander की वजह से, अगर आपका ब्लड का वॉल्यूम बढ़ गया तो ये ब्लड कहाँ जाता है? फिल्टर होने, किडनी में। और अगर किसी की पेशेंट की किडनी खराब है और ब्लड उस पर डाले जा रहे हो डाले जा रहे हो तो किडनी भी फेल हो सकती है। तो ध्यान रखना, किडनी की प्रॉब्लम में, हार्ट की प्रॉब्लम में आपको कभी भी plasma volume expander नहीं देना, क्योंकि plasma volume expander से ब्लड का लेवल बढ़ जाता है और ब्लड का लेवल बढ़ने से हार्ट पे लोड आता है, किडनी पे लोड आता है, जिसकी वजह से हार्ट के फंक्शन, किडनी के फंक्शन फेल हो जाते हैं, किडनी फेलियर हो जाती है, मतलब आप बोल सकते हैं रीनल फेलियर, मतलब किडनी फेलियर हो जाता है और हार्ट फेल हो जाता है। समझ में आ गया किस केस में नहीं देना और किस केस में देना है? अब क्या होता है, आपको रहती है एक्सपेक्टेशन, जैसे आपको कई सारी एक्सपेक्टेशन है। अब मैं ये नहीं बोलूंगा किससे, क्योंकि मुझे नाम तो याद नहीं है कि किससे आपको एक्सपेक्टेशन है, पर अगर आप plasma volume expander लोगे तो उससे भी आपको एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए कि यार plasma volume expander ऐसा हो वैसा हो, ठीक है। तो एक बात बताओ, plasma volume expander को आप अपनी बॉडी में ले रहे हो तो आप चाहोगे क्या कि plasma volume expander में टॉक्सिसिटी हो? बिल्कुल नहीं चाहोगे, टॉक्सिसिटी नहीं होनी चाहिए। पायरोजेनिसिटी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पायरोजन तो हमारे फीवर के रेस्पॉन्सिबल होते हैं ना, फीवर के लिए, तो पायरोजन भी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो टॉक्सिसिटी नहीं होनी चाहिए, पायरोजेनिसिटी नहीं होनी चाहिए। और देखो यहाँ पर वो हाईली स्टेबल हो, जो भी आप plasma volume expander ले रहे हो, इजी टू प्रिपेयर हो, अवेलेबल एट लो कॉस्ट हो, साथ ही साथ आइसोटोनिसिटी मेंटेन रहे, पायरोजेनिसिटी बिल्कुल ना हो, टॉक्सिसिटी बिल्कुल ना हो।
अब एक बात ध्यान से सुनना, जैसे मैं यहाँ पर खड़ा हूँ और मेरा ब्लड का वॉल्यूम कम था या मेरा प्लाज्मा वॉल्यूम कम था या मेरा बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम कम था, तो मैंने लिया plasma volume expander और इस plasma volume expander ने क्या करा, मेरे बॉडी वॉल्यूम को, मेरे ब्लड वॉल्यूम को वापस रीस्टोर कर दिया, एकदम नॉर्मल ला दिया। ठीक है, अब मैं क्या चाहता हूं, मैं ऐसा चाहूंगा क्या कि ये जो plasma volume expander मैं ले रहा हूं ये फटाफट मेरी बॉडी से निकल जाए? मैं ऐसा नहीं चाहूंगा बिल्कुल भी। क्यों? क्योंकि मैं ले ही इसलिए रहा हूं इनको ताकि मेरी बॉडी का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल हो जाए। पहले कम था, अब इसकी वजह से ये अगर बॉडी में रहेगा, plasma volume expander अगर मेरी बॉडी में रहेगा तभी तो मेरे ब्लड का वॉल्यूम मेंटेन रहेगा, और अगर ये plasma volume expander निकल गया तो फिर ये किस काम का। तो ध्यान रखना, plasma volume expander की जो एक्सक्रीशन रेट होती है, जो कि हमारी बॉडी से निकलने की रेट होती है, वो बहुत ही लो होनी चाहिए। तो इसकी एक्सक्रीशन रेट बहुत लो होनी चाहिए, इसमें टॉक्सिसिटी नहीं होनी चाहिए, इसमें पायरोजेनिसिटी नहीं होनी चाहिए, इसमें टोनिसिटी मेंटेन होनी चाहिए हमारे ब्लड के इक्वल, ये हाईली स्टेबल होना चाहिए, इजी टू प्रिपेयर होना चाहिए, अवेलेबल एट लो कॉस्ट होना चाहिए, साथ ही साथ ये फार्माकोलॉजिकली इनर्ट होना चाहिए। मतलब plasma volume expander हमारी बॉडी में जाके किसी के साथ रिएक्शन शो ना करे, उसका काम सिर्फ बॉडी के फ्लूइड को मेंटेन करना है, ब्लड वॉल्यूम को मेंटेन करके रखना है, रिस्टोर करके रखना है, वो उतना ही काम करे, वो किसी के साथ फालतू रिएक्ट ना करे। साथ ही साथ it should be non antigenic, मतलब वो एंटीजेनिक नहीं होना चाहिए, वो किसी भी तरह की आपको एलर्जी नहीं करना चाहिए। ठीक है, विस्कोसिटी भी हमारे प्लाज्मा की तरह सिमिलर होनी चाहिए plasma volume expander की, और ऑस्मोटिक प्रेशर के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो ये है आपकी एक्सपेक्टेशन plasma volume expander से, ठीक है, जैसे कि आपका डेक्सट्रिन वगैरह है। क्लियर हुआ, कब देना चाहिए, कब नहीं देना चाहिए, और क्या ऐड करते हैं, क्या ऐड नहीं करते, ब्लड डोनेट के टाइम हम क्या देखते हैं, ठीक है, रिसीवर को डोनेट करने से पहले हमें चेक करना होता है, फिल्टर करना होता है ब्लड को, सब कुछ। तो ये था आज का आपका topic plasma volume expander. I hope आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये नोट्स आपको Depth of biology Application में मिल जाएंगे। Depth of biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। TELEGRAM से जुड़ जाना, TELEGRAM पे रेगुलर अपडेट आती है, पोल्स होते हैं, INSTAGRAM पे मीम्स आते हैं। TELEGRAM, INSTAGRAM और Depth of biology Application तीनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप क्लिक करके डाउनलोड करके ज्वाइन हो सकते हैं। Subscribe and share for more, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए और लेकर आता रहूं। Have a nice day, thank you.